नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Teachinfo Smart में। मैं आपको पढ़ाऊंगा आवर्त सारणी से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, जितने भी प्रश्न बनने की संभावना है, सभी मैं करवाऊंगा। पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का मैं सीरीज चलाऊंगा और ये अभी आज पहली वीडियो में बना रहा हूँ आवर्त सारणी पर। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियोज़ का आपको बेनिफिट मिलता रहे। मैंने अभी तक बहुत सारी वीडियोज़ अपलोड कर दिया है, यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पर विजिट करिए, वहाँ पर रीजनिंग की, साइंस की और मैथ की बहुत सारे वीडियोज़ मैंने अपलोड किए हैं। आप सबको सीरियल वाइज देखिए, जिससे कि आपको आने वाले एग्ज़ाम में फ़ायदा मिल सके। ये क्वेश्चन नंबर एक, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? क्वेश्चन को लगाने का सबसे बढ़िया तरीका होता है कि वीडियो को आप पॉज करिए, लगाने का प्रयास करिए और आप क्वेश्चन का आंसर दीजिए। भले ही आप गलत दीजिए, बट आप लगाने का प्रयास ज़रूर कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, Lothar Meyer, Newlands, Mendeleev, Dobereiner ने। तो कौन हो सकता है इसमें? आपको इसमें गेस करना है। ऑप्शन नंबर चार यानी कि डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दो, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? Lothar Meyer, Newlands, Mendeleev, Dobereiner ने। तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, अब इसमें भी आपको आंसर देना है। तो इसमें जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, डोबरेनर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा हुआ है, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया? नंबर एक है इसमें ए लिखा हुआ है ड्रामा ने, बी में दिया हुआ है न्यूलैंड्स, मेंडलीफ सी में है और डी में दिया हुआ है डोबरेनर ने। तो आपको इसमें भी गेस करना है, आंसर देना है कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा। तो क्वेश्चन नंबर तीन में होगा न्यूलैंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार में है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? तो इसमें जो आएगा इसका आंसर होगा option number A. Next question, question number पाँच में है, आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूलैंड्स ने, डोबरेनर ने, मेंडलीफ ने। यहाँ पर ये गलती से लिख गया है, यहाँ पर ये मोजले होगा, ठीक है। तो देखिए न्यूलैंड्स या डोबरेनर, मेंडलीफ, मोजले, तो इसमें जो ऑप्शन होगा आंसर हो जाएगा, अब पाँच का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मोजले ने, ठीक है। आवर्त, इसमें आधुनिक आवर्त नियम का जो प्रतिपादन किया है वो है मोजले ने। तो एक बात आप ध्यान रखिएगा, आवर्त सारणी आपको जानकारी होनी चाहिए। आवर्त सारणी में दो से तीन क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ये आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। मतलब अगर कोई भी एग्ज़ाम है और उस एग्ज़ाम में यदि साइंस आता है तो आवर्त सारणी से ज़रूर क्वेश्चन आता है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं periodic table. तो आपको periodic table ज़रूर आना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए। तो अब देखेंगे हम लोग question number six. Question number six में लिखा हुआ है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो देखिए इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु संख्या, परमाणु आयतन, परमाणु घनत्व। तो आपको इसमें ऑप्शन चूज करना है कि आंसर कौन सा होगा। तो देखिए इसमें होगा परमाणु द्रव्यमान, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात में लिखा हुआ है, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? इसमें भी चार ऑप्शन हैं, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु संख्या, परमाणु आयतन, परमाणु घनत्व। तो देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन हो सकता है, ऑप्शन आप चूज करिए। तो इसमें जो होगा ऑप्शन नंबर परमाणु संख्या बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ में लिखा हुआ है, आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की कुल संख्या कितनी है? तो सात, नौ, सोलह, अठारह। तो इसमें चार ऑप्शन में एक सही है। आपको वीडियो को पॉज करना है, लगाने का प्रयास करना है और आंसर देना है आपको। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन में आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितनी है? पाँच, सात, नौ, सोलह। इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है और आपको एक ऑप्शन इसमें से सही चूज करना है। तो ऑप्शन नंबर जो चार दिया हुआ है नाइन में, इसमें ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, अर्थात बी हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। उसके बाद में आता है क्वेश्चन नंबर टेन, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है घटते हुए परमाणु भार में, बढ़ते हुए परमाणु भार में, बढ़ते हुए परमाणु आयतन में, बढ़ते हुए परमाणु संख्या में। चार ऑप्शन में एक सही है, आपको चूज करना है। तो जो क्वेश्चन नंबर टेन है इसका आंसर हो जाएगा बढ़ते हुए परमाणु संख्या में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे हम लोग, किस वर्ग के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए में है वन, बी में है इलेवन और सी में है ट्वेल्व और डी में है फोर्टीन। तो एक, ग्यारह, बारह और चौदह, एक ऑप्शन सही है। वीडियो को पॉज करना है, ऑप्शन खुद चूज करिए स्वयं से, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़े और आपका प्रैक्टिस भी साथ ही साथ होता रहे। तो ग्यारह नंबर का ऑप्शन हो जाएगा बी, ग्यारह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर में लिखा हुआ है, बारह नंबर क्वेश्चन में शून्य समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं? तो चार ऑप्शन दिया हुआ है, हैलोजन, क्षार धातुएं, क्षारीय मृदा, निष्क्रिय तत्व। तो चार हैं, तो इसमें चार में एक ऑप्शन आपको सही चूज करना है। तो इसमें जो होगा ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, निष्क्रिय तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा हुआ है सबसे भारी धातु है, कौन सी सबसे भारू धा, भारी धातु है? मतलब periodic table में जो धातुएं हैं उसमें कौन सी सबसे भारी धातु है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, ए में चांदी, बी में सोना, सी में पारा और दिया हुआ है डी में ओसोमियम। तो इसके इसमें जो तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसमें आंसर, ओसोमियम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह में लिखा हुआ है सबसे हल्की धातु है। चार ऑप्शन है मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, प्लेटिनम, लिथियम। तो सबसे हल्की धातु की बात कर रहा है और गैस की बात करेगा तो उसमें आता है हाइड्रोजन गैस, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है और धातु की। तो चौदह नंबर का जो आंसर जाएगा वो आंसर होगा डी, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा लिथियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह में निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, सोडियम, क्लोरीन। कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन आप चूज करिए। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियोस का आपको बेनिफिट मिलता रहे। आज दीजिए मुझे इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ में। नमस्कार, धन्यवाद।